Hello and welcome back to BodhisattvaPCS. My dear friend, मैं हूं आपका होस्ट एंड दोस्त अमरेंद्र तिवारी। मुझे आशा है आप सब लोग अच्छे होंगे और अपने प्रिपरेशन में जो कि आपका मूल कर्तव्य है दिलो जान से लगे हुए होंगे। My dear friend, आज के वीडियो लेक्चर में इंटरनेशनल रिलेशन के अंतर्गत हम पढ़ने वाले हैं भारत मध्य पूर्व यूरोप आर्थिक गलियारा। जैसे कि मैंने कल प्रॉमिस किया था while discussing about G20 and its outcome, जो कि अठारहवें जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता भारत के द्वारा पहली बार करी गई नई दिल्ली के प्रतिष्ठित भारत मंडपम में 9 से 10 सितंबर 2023 को। तो उसके बहुत सारे इंपॉर्टेंट आउटकम्स थे, जिसमें से एक है भारत मध्य पूर्व यूरोप आर्थिक गलियारा। काफी महत्वपूर्ण है for 69 BPSC mains point of view से देखें इंटरनेशनल रिलेशन के टॉपिक के रूप में, ठीक है। और किसी भी टॉपिक को हम पढ़ते हैं तो हम उसे तोड़ के पढ़ते हैं कि थ्रू आउट वीडियो लेक्चर या थ्रू आउट विषय वस्तु हम किस तरीके से पढ़ें ताकि उसका आउटकम्स जो है, यदि एग्जाम में उससे संबंधित प्रश्न पूछा जाता है तो बढ़िया से हम अपने शब्दों के द्वारा अपने ज्ञान को प्रदर्शित कर सकें संबंधित विषय वस्तु के ज्ञान का, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि चर्चा में क्यों है, ऑब्वियस मैंने बता ही दिया अभी Current Affairs के लिहाज से। फिर इसका क्या उद्देश्य है, जब भी हम कोई एम गोल अपने लिए निर्धारित करते हैं तो उसका कोई ना कोई, उसके द्वारा हम कोई ना कोई अल्टीमेट किसी चीज़ को, वस्तु को प्राप्त करने की कोशिश करते हैं। तो इसी तरीके से इस विषय वस्तु का क्या उद्देश्य है, क्या एम है और इसकी महत्व का भी, इंपॉर्टेंस का भी चर्चा करेंगे वैश्विक पॉइंट ऑफ व्यू से और इंडिया के नज़रिए से कि इंडिया के लिए मध्य पूर्व यूरोप आर्थिक गलियारा का क्या मायने है। इसके साथ साथ जब भी कोई हम बड़ा प्लान बनाते हैं तो उसके राह में बहुत सारी चुनौतियां आती हैं। फॉर एग्जांपल, यदि मान लो आप सिविल सर्विसेज प्रिपरेशन की जर्नी शुरू करना चाहते हो, आप अल्टीमेट गोल करना, ये आपने डिसाइड कर लिया कि बिहार की जनता की सेवा करनी है इस रास्ते से, तो आपके सामने बहुत सारी चुनौतियां पहले से आएंगी कि घर छोड़ के जाना पड़ेगा, एक इमोशनल ब्रेकेज होगा, साथ में मनी की व्यवस्था, धन की व्यवस्था कैसे होगी, मम्मी पापा दे पाएंगे कि नहीं दे पाएंगे, नौ से दस हज़ार रुपये हर एक मंथ लग जाएंगे, कहाँ से आएगा ये वगैरह वगैरह वगैरह, कौन से कोचिंग में किस शिक्षक के पास जाएँ, ये सारी चुनौतियाँ आपके सामने आती हैं। तो क्योंकि आपने एक प्लान बनाया, उस पर एग्जीक्यूट करने की कोशिश कर रहे हो, तो इसी तरीके से इतना बड़ा प्लान है तो ऑब्वियस इसके सामने राह में बहुत सारी चुनौतियां आएंगी। तो उन चुनौतियों को खंगालेंगे और कैसे मिटिगेट करें, निष्कर्ष के रूप में आगे की राह देखेंगे इसमें, ठीक है। और साथ में belt and road initiative China का एक बहुत ही बड़ा प्लान है, आप सबको पता ही होगा, उससे इसकी तुलना भी करेंगे कि ये किस प्रकार जो है चाइना के बीआरआई प्रोजेक्ट से अलग है my dear friend, ठीक है। और इस टॉपिक से संभावित प्रश्न कैसे पूछा जा सकता है BPSC के द्वारा, इस just a quantum of my mind कई तरीके से कई आयामों को समाहित करते हुए इस संबंधित विषय वस्तु, इस विषय वस्तु से संबंधित प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो संभावित प्रश्न इस तरीके से हो सकता है या आपसे पूछा जा सकता है BPSC के द्वारा, भारत मध्य पूर्व यूरोप आर्थिक गलियारा चाइना के बीआरआई आई से किस तरीके से भिन्न है, इसके महत्व एवं उद्देश्यों की चर्चा करते हुए इसके सफलता के राह में आने वाली चुनौतियों का वर्णन करें माय डियर फ्रेंड। ठीक है, तो ऐसे प्रश्न पूछा जा सकता है और आप जो है इजीली इसे लिख सकते हो यदि आपने बढ़िया से इस वीडियो लेक्चर को देख लिया और समझ लिया। और हाँ, यदि आपको इंटरनेशनल रिलेशन पढ़ने में दिक्कत महसूस होता है ना, फॉर्मूला आपको पता नहीं है, तो मैं इसमें डिकोड करूंगा कि कैसे आप जनरलाइज चीज़ों को, जैसे कि मैंने बताया कि आपने डिसाइड किया कि आपको BPSC का प्रिपरेशन करना है तो बहुत सारी चुनौतियां आएंगी। दैट मीन्स कभी भी जब आप एम एक निर्धारित करते हो, उसको पाने के रास्ते को क्लियर करते हो, तो उस रास्ते में बहुत सारी कठिनाइयां आती हैं, चुनौतियां आती हैं जो आपको फेस करना होता है। फिर उसके लिए प्लान बनाते हो और उन चुनौतियों को मिटिगेट करने करने की कोशिश करते हो और अंततोगत्वा एम तक पहुंचते हो। ठीक है, तो एक आपको फॉर्मूला पता चला ना, देखो बेसिक चीजें हैं। और मेरा अल्टीमेट गोल यही है कि आपको मैं एक रटंतु तोता ना बना के आप जो BPSC अपने आप को स्केल अप किया है और BPSC का भी जो माइंडसेट है उस माइंडसेट के हिसाब से मैं आपको तैयार करूं। तो, तो जो भी लोग मेरे से जुड़े हुए होते हैं, चाहे पेड मेंबर हों या मैं फ्री ऑफ कॉस्ट जो भी क्लासेज अवेलेबल कराता हूं यूट्यूब पे, हमारा प्रयास यही रहता है कि हम खाना पूर्ति ना करके और आपको जो है जो कुछ भी पढ़ाएं, चाहे कम पढ़ाएं या ज़्यादा पढ़ाएं, अच्छे से पढ़ाएं ताकि उसका आउटकम जो है आपको एग्जाम में देखने को मिले माय डियर फ्रेंड। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं इसका एक्सप्लेनेशन। शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन दबा दीजिएगा, तो कोई भी लेटेस्ट नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा और हमें भी मोटिवेशन मिलेगी। दबा दीजिए और अपने अनफ्रेंड के साथ भी शेयर कर देना। हाँ, और आपके लिए एक खुशखबरी भी है, यदि आपको डर लगता है Current Affairs के प्रिपरेशन से काफ़ी डायनेमिक हो चुका है और काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, तो इसको मिटिगेट करने के लिए हम जल्द ही छठ पूजा के बाद लॉन्च करने वाले हैं किशनगंज की चाय weekly editorial analysis for BPSC mains examination. इसके स्रोत होंगे the Hindu, Indian Express, PIB और साथ में बिहार गवर्नमेंट की वेबसाइट सभी के स्रोत होंगे इसके। ठीक है, तो आपके प्रिपरेशन का पैमाना जो है काफ़ी ज़्यादा अप स्केल होने वाला है माय डियर फ्रेंड, तो don't worry about that. And चलिए स्टार्ट करते हैं। मैंने पहले ही बता दिया कि जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में स्थापना की इसकी घोषणा करी गई, कौन कौन से इसमें देश शामिल हैं, किन लोगों ने हस्ताक्षर करा, ऑब्वियस तो आपको पता होना चाहिए। और इसमें देखो बहुत सारे लोग याद करने की कोशिश करेंगे कि इंडिया, यूएई, सऊदी अरब, और बहुत सारे लोग क्या बनाएंगे, बहुत सारे लोग कुछ शॉर्ट कोड बनाएंगे, शॉर्ट तरीके याद करने की। लेकिन कभी भी जब आप ज्योग्राफिकल लोकेशन को याद करने की कोशिश करो या किसी भी तरीके का, तो आप फोटोजेनिक मेमोरी को अप्लाई करो। वहां पे फोटोजेनिक मेमोरी का यूटिलाइजेशन करने की कोशिश करो, मेडिटेटिव लर्निंग का यूटिलाइजेशन करने की, एक्टिव लर्निंग का तरीका अपनाओ माय डियर फ्रेंड। इसी फिलोसफी पे बेस्ड हमारा सेवेंटी BPSC का पूरा फाउंडेशन कोर्स चल रहा है। तो IMEC पे हस्ताक्षर करने वाले देशों का सीक्वेंस आप देख लो। यहाँ पे फोटोजेनिक मेमोरी यूज करना चाहिए क्योंकि मेंस के लिए आपको बहुत सारे तथ्यों की आवश्यकता पड़ती है और इन तथ्यों को अपने दिमाग में रखना या तो आप लगभग याद करते हो या फोटोजेनिक मेमोरी के द्वारा अपने दिमाग में ज़्यादा दिन तक रख सकते हो माय डियर फ्रेंड। तो आप देखोगे तो एक सीक्वेंस प्राप्त होगा इंडिया का, यूएई का, सऊदी अरब का, इटली का, फ्रांस का, जर्मनी का, फिर यूरोपीय यूनियन का और उधर जाके यूएसए का माय डियर फ्रेंड, ठीक है। और इन सारे देशों के द्वारा इस पे हस्ताक्षर किया गया है। इसमें ऑब्वियस ये जो गलियारा है आप देखोगे समुद्री मार्ग भी है, स्थलीय मार्ग भी है। तो समुद्री मार्ग तो है समुद्र के मतलब जहाज रानी के द्वारा इसको कवर करा जाएगा समुद्री जहाज के द्वारा। फिर यहाँ पे रेल की कनेक्टिविटी देनी पड़ेगी, सड़क की कनेक्टिविटी देनी पड़ेगी। तो इसमें क्या है, ये सड़क समुद्र परागमन नेटवर्क जो है इसमें शामिल है, ठीक है। और इसमें उत्तरी गलियारा है जो कि अरब की, ये उत्तरी गलियारा जो कि अरब की खाड़ी से ये यूरोप को कनेक्ट करेगा और फिर यहाँ पे पूर्वी गलियारा जो कि इंडिया को अरब की खाड़ी से कनेक्ट करेगा माय डियर फ्रेंड, ठीक है। तो इसमें दो गलियारे शामिल हैं जो कि आपने इसकी स्टडी कर ली। और ऑब्वियस इसका उद्देश्य क्या है, क्यों हम इसको कर रहे हैं, IMEC को एग्जीक्यूट करने की कोशिश हमारे द्वारा या जो भी हस्ताक्षर हस्ताक्षरकर्ता देश हैं उनके द्वारा किया जा रहा है, तो किन उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए, लागत प्रभावी और विश्वसनीय सीमा पार जहाज और रेल परागमन का निर्माण करने के लिए। जब ये हो जाएगा तो बहुत सारे देशों के बीच जो है व्यापार सुगमता बढ़ेगी और व्यापार बढ़ेगा। जैसे भारत, अरब, जो भी देश इसमें शामिल है उसमें तो बढ़ेगा ही, साथ में आसपास के देशों में भी बढ़ेगा, जैसे भारत, अरब, यूएई, इजराइल, यूरोप, जॉर्डन आदि के बीच वस्तुओं एवं सेवाओं के परागमन व्यापार को सक्षम बनाया जाएगा इस आर्थिक गलियारे के तहत माय डियर फ्रेंड, आर्थिक गलियारे के द्वारा। इसके साथ साथ इसमें विद्युत एवं डिजिटल कनेक्टिविटी के लिए केबल बिछाने का भी एग्रीमेंट शामिल है और स्वच्छ हाइड्रोजन के लिए पाइपलाइन भी बिछाना होगा इसमें, जो कि एसडीजी को काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट करेगा माय डियर फ्रेंड। यह परियोजना वैश्विक अवसंरचना और निवेश के लिए साझेदारी का हिस्सा है, ठीक है। तो हमने देख लिया कि क्या-क्या हम इसके द्वारा उद्देश्य प्राप्त करने की कोशिश करेंगे। अब देख लेते हैं IMEC का क्या महत्व है वह विश्व के नज़रिए से और भारत के लिए भी। विश्व के लिए इसके, इसका क्या मायने हैं और भारत के लिए इसका क्या मायने हैं। सबसे पहले पहला पॉइंट है पहुंच एवं व्यापार सुविधा। और ऑब्वियस इतना बड़ा जब आर्थिक गलियारा हो जाएगा, बन जाएगा डेडिकेटेड आर्थिक गलियारा, तो वस्तुओं का आवाजाही जो है काफ़ी आसान हो जाएगा, उस पर टैक्सेज वगैरह भी काफ़ी कम लगेंगे, वस्तुएं सस्ता बिकेंगी, एक देश से दूसरे देश का व्यापार सुगमता बढ़ेगा, वस्तुओं का आदान प्रदान होगा, निवेश बढ़ेगा। तो इससे क्या होगा, व्यापार ऑब्वियस बढ़ेगा, पहुंच भी बढ़ेगा और व्यापार सुविधा भी प्राप्त होगी माय डियर फ्रेंड। फिर इसके साथ साथ आर्थिक एकीकरण बढ़े, बढ़ेगा, इकोनॉमिक यूनिफिकेशन बढ़ेगा इस पार्टिकुलर रीजन का। अब मान लीजिए आर्थिक एकीकरण बढ़ेगा, इसको मैं जनरलाइज करके समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि आप पांच मित्र हो और पांच मित्र मिलके एक खेत जोतने की कोशिश कर रहे हो। आपको एक खेत दे दिया गया, एक बीघा का प्लॉट दे दिया गया और आपको दे दिया गया कि इसी पे आप लोग जो है अन्न उगाओ, जो भी सब्जियां उगाओ, फल उगाओ, गार्डनिंग करो और इससे जो प्राप्त आय है उससे अपना पेट पालन करो, परिवार का पालन पोषण करो। तो एक बात बताओ कि जो भी पांच लोग इसमें शामिल हैं उनमें एक यूनिफिकेशन हुआ कि नहीं, एकीकरण हुआ कि नहीं? और ये एकीकरण किस तरीके का एकीकरण है? आर्थिक एकीकरण है। तो वहीं पढ़े लिखों की भाषा में ये सारी चीजें लिखी जाती हैं तो थोड़ी सी कठिनाई आपको महसूस होती है, मुझे पता है, बट इसको जनरलाइज करके यदि मैं समझाऊं तो आपको समझना आपके लिए काफी ज्यादा आसान हो जाएगा। ठीक है, बात आ गई समझ में। स्पेशल यदि रीजनली देखें ना तो यूरेशिया का जो रीजन है इसमें जो है इकोनॉमिक यूनिफिकेशन बढ़ेगा। और यूरेशिया क्या होता है? यूरोप और एशिया के रीजन को मिलाया जाता है तो यूरेशिया उसको नाम दिया जाता है। इसके साथ साथ सतत विकास को बढ़ावा मिलेगा। हमने पहले ही बताया कि हाइड्रोजन के लिए, हाइड्रोजन जो कि एक स्वच्छ ईंधन माना जाता है, उसके लिए पाइपलाइन बिछाया जाएगा और जो भी स्वच्छ ईंधन के लिए प्रौद्योगिकियां होंगी उनका आदान प्रदान भी होगा। तो इस ऑब्वियस क्या होगा, एसडीजी गोल को प्राप्त करने में हमें सहायता प्राप्त होगा। इसके साथ साथ राजनीतिक सहयोग बढ़ेगा। आप एक बात बताओ, जब आर्थिक एकीकरण, इकोनॉमिक यूनिफिकेशन, इकोनॉमी अर्थव्यवस्था सबसे बड़ी चीज है, पैसा सबसे बड़ा चीज है, पैसा नहीं रहेगा तो ना ही आप अपना पेट पालन पोषण कर पाओगे, अपने बच्चों का पालन पोषण नहीं कर पाओगे, नहीं आपके लिए धर्म का महत्व रह जाएगा, नहीं आपके लिए देश का महत्व रह जाएगा, नहीं आपके लिए स्वतंत्रता का, राजनीति का, किसी भी तरीके की स्वतंत्रता, देश और धर्म का महत्व आपके लिए नहीं रह, रह जाएगा। तो पैसा बहुत बड़ी चीज है। तो पैसे जब आर्थिक यूनिफिकेशन होगा तो अन्य सारे संबंधों में भी क्या होगी, गर्माहट आएगी, आएगी कि नहीं आएगी? अन्य संबंधों में भी यूनिफिकेशन होगा तो ऑब्वियस राजनीतिक सहयोग भी ये जो भी संबंधित इससे देश हैं उनमें बढ़ेगा कि चलो भैया हम आर्थिक रूप से एक दूसरे से संबंधित तो हैं ही, साथ में हम राजनीतिक रूप से भी एक दूसरे का सहयोग करें और एक दूसरे के पॉइंट को समझने की कोशिश करें और वैश्विक किसी भी वैश्विक स्तर पे या वैश्विक मंच पे कोई देश जो भी इस यूनिफिकेशन में शामिल देश हैं कोई बात कहने की कोशिश करता है तो हम उसे सपोर्ट करें। तो ये क्या बढ़ेगा, आपका राजनीतिक सहयोग बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा? और ऑब्वियस जब इतना बड़ा मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट है, कनेक्टिविटी आर्थिक गलियारा बनाया जा रहा है, तो केवल आर्थिक रूप से ही कनेक्टिविटी नहीं बढ़ेगी ना, रीजनल कनेक्टिविटी भी बढ़ेगी। एक रीजन से दूसरा रीजन कनेक्ट हो जाएगा, लोगों के बीच पीपल टू पीपल कंटेक्ट भी बढ़ेगा, सहयोग भी बढ़ेगा, निवेश भी बढ़ेगा, कल्चरल इन्फ्लुएंस भी बढ़ेगा, राजनीतिक इन्फ्लुएंस भी बढ़ेगा, मतलब एक दूसरे में सहयोगात्मक रुख अपनाएंगे। तो ये सारी चीजें होंगी और बस ये संबंधों पर डिसाइड होता है। जैसे कि आपका और आपके फूफा जी का संबंध है, जैसे कि आपका और आपके पड़ोसी का संबंध है, आ, कि आ, जो भी यदि मतलब यूनिक चीज है, कॉमन चीज है आप दोनों के इंटरेस्ट का, तो उसके लिए तो आप साथ रहोगे। और थोड़ा बहुत इधर उधर करने की कोशिश हो गई, आपका कोई जमीन हड़प लिया या आपके अहित की बात करोगे तो झगड़ा भी कर सकते हो। तो वैसे ही इंटरनेशनल रिलेशन में भी होता है माय डियर फ्रेंड। इसी चीज को हम ब्रॉड स्पेक्ट्रम पे समझने की कोशिश करते हैं इंटरनेशनल रिलेशन में। इसके साथ साथ सुरक्षित वैश्विक आपूर्ति श्रृंखला का निर्माण होगा। सुरक्षित, अब देखो, अब एक मान लीजिए आर्थिक गलियारा बना, बना दिया गया इंडिया से लेके यूरोप तक, ठीक है, इसके पूर्वी गलियारा और उत्तरी गलियारा जब बन जाएंगे तो इंडिया से लेके यूरोप तक कनेक्टिविटी बन जाएगी। तो ये क्या होगा, जब सामानों का आपूर्ति होगी ना इस, इसके द्वारा, इस नेटवर्क के द्वारा, तो आपूर्ति श्रृंखला भी, सुरक्षित आपूर्ति श्रृंखला भी क्या होगी, एक उसकी स्थापना होगी। और आपूर्ति श्रृंखला, वस्तुओं की आपूर्ति श्रृंखला वैश्विक पैनोरमा के लिहाज से यदि आप देखें वैश्वीकरण की इस दौर पे काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो पिछले दिनों कोविड नाइन्टीन से प्रभावित हुआ तो बहुत सारे मैन्युफैक्चरिंग कंपनियां जो है बंद होने के कगार पे आ गई। उसके बाद रशिया और यूक्रेन के युद्ध के वजह से वैश्विक आपूर्ति श्रृंखला प्रभावित हुआ। इसके बाद फिर अमेरिका और चाइना के ट्रेड वार से प्रभावित हुआ। और अब जो है हमास, that means Israel और फिलिस्तीन के युद्ध के वजह से जो चीज़ें वैश्विक आपूर्ति श्रृंखला प्रभावित हो रही हैं, उसका भी कोई प्रभाव इंडिया पूरे वैश्विक इकोनॉमी को देखने को मिलेगा। और इंडिया उसमें तो है, इंडिया को भी उसका प्रभाव झेलना पड़ेगा। तो जब ये सारी चीज़ें सब लोगों का एक ही एम है, एक ही मतलब एक कनेक्शन से सब लोग जुड़े हुए हैं, सबका आर्थिक हित समान है, तो जो ये आपूर्ति श्रृंखला है उसकी भी एक सुरक्षित आपूर्ति वैश्विक श्रृंखला का निर्माण होगा। इसके साथ साथ आपने देखा था कि बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव जो चाइना का प्रोजेक्ट है, ये हाईली सेंट्रलाइज है चाइना के तरफ, और चाइना ही इसका सर्वे सर्वा है, सारा इन्वेस्टमेंट वगैरह सब वही करेगा और अपने पक्ष में, अपने पक्ष पोषण को ज़्यादा वो महत्ता देगा, अन्य देशों का नहीं। पाकिस्तान को कैसे बर्बाद कर रहा है आप इस बात को लेकर, आ, मतलब ये आपके सामने प्रत्यक्ष उदाहरण है। श्रीलंका या जो लोग भी उसे इकोनॉमिकली कनेक्ट हुए, सबको जूंक के जैसे वो चूस लिया माय डियर फ्रेंड, ठीक है। तो ये आप बात ध्यान में रखना। लेकिन वहीं यदि IMEC को देखोगे तो ये क्या है, ये साझेदारी पे डिपेंड करता है, ये आपसी विश्वसनीय रिश्तों पे डिपेंड करता है, आपसी साझेदारी पे डिपेंड करता है। तो इसमें सबका साथ और सबका विकास की भावना है, वसुधैव कुटुंबकम की भावना है, जबकि चाइना में केवल अपना हित ही सर्वोपरि बीआरआई वाले में कॉन्सेप्ट इसमें लागू होता है। ये बात आ गई समझ में। यही सारी चीजें हैं, इसको डिकोड करके पढ़ना है, रटने की कोशिश मत करो। और हाँ, यदि आप सेवेंटी BPSC आपका टारगेट है ना, तो मात्र पैंतीस सौ निन्यानवे रुपए में अभी छूट चल रहा है। प्री प्लस मेंस छठी से बारहवीं कक्षा तक की एनसीईआरटी पढ़ाई जाएगी आपको, एडवांस लेवल की चीजें बताई जाएंगी, एसए पढ़ाया जाएगा, करंट अफेयर्स पढ़ाया जाएगा, वीकली टेस्ट भी होगा, प्री और मेंस दोनों के लिए सारा चीज इंक्लूड है। If you want to join us and you want to maintain the pace and standard of your preparation for 70 BPSC uh, examination, then you can call and WhatsApp on 10 63 88 05 इस नंबर पे कॉल कीजिए, या एक और हमारा नंबर है, आ, ये हमारा नंबर है संतानवे एक सौ सत्तर अंठावन आठ सौ पाँच। इन दोनों नंबर पे किसी पे कॉल करके हमसे जुड़ के आप अपने प्रिपरेशन का पेस और स्टैंडर्ड दोनों मेंटेन कर सकते हैं। ठीक है, तो ये हमने देखा वैश्विक रूप में। इसके साथ साथ जब ये मान लीजिए ये प्लान पूरा एग्जीक्यूट हो जाता है और सफलतापूर्वक जो भी इससे संबंधित देश हैं सबको लाभ मिलता है, तो विश्व के सामने एक साझेदारी का संदेश जाएगा जो चाइना को काउंटर करेगा। जो चाइना का सर्वे सर्वा वाला नीति है ना कि हम ही सब कुछ हैं, ऑल इन ऑल हैं, और हम जिस पे हाथ रखेंगे वही हमारा संरक्षण होगा, उसी को हम संरक्षित करेंगे, चाहे उसको हम मसल दें संरक्षण के नाम पे या पार्टनरशिप के नाम पे, लेकिन हम ही सर्वे सर्वा रहेंगे। तो उसके अगेंस्ट में ये IMEC का क्या संदेश जाएगा, विश्व को साझेदारी का संदेश जाएगा। तो जो लोग भी BRI इनिशिएटिव में शामिल हैं उनको भी लगेगा कि अरे भैया ये तो सब लोग आपस में मिलजुल के काम कर रहे हैं और हम चाइना के अंडर जा रहे हैं तो चाइना हमारे ऊपर सर्वे सर्वा बन के बैठा है, हमारा मालिक बन के बैठा है, तो हम चाइना को सपोर्ट नहीं करेंगे। तो चाइना को काउंटर करने में भी इससे मदद मिलेगी my dear friend. ठीक है, अब भारत के लिहाज से देखें तो जो इसको लाभ होगा ना, विश्व को लाभ होगा, तो बहुत सारे लाभ जो है भारत को भी होगा इस ये सारे लाभ, लेकिन कुछ एक्स्ट्रा लाभ होगा जो भारत की एक्ट वेस्ट नीति है, मतलब पश्चिम की तरफ देखने की नीति है, उसको मजबूती मिलेगी। साथ में लॉजिस्टिक लागत कम होगा और व्यापार वृद्धि और निवेश में भी लाभ मिलेगा इंडिया को, जो अन्य देशों को भी मिलेगा। भारत और यूरोपीय व्यापार में लगभग 40% का इजाफा होने की संभावना है। आप सबको पता होना चाहिए कि जो मिडिल ईस्ट कंट्रीज हैं या जो गल्फ कंट्रीज हैं, इसमें इंडिया की आ, इंडिया का जो है 8 मिलियन से मोर देन 8 मिलियन पॉपुलेशन जो है इसमें कार्यरत है, और ये हर एक साल लगभग 50 बिलियन डॉलर के बराबर धन को भी प्रेषित करते हैं इंडिया में। तो इंडियन डायस्पोरा के बहुत सारे लोग रहते हैं मिडिल ईस्ट में और जो भी गल्फ कंट्रीज हैं उसमें, तो इससे जो है पीपल टू पीपल कंटेक्ट भी बढ़ेगा और उस डायस्पोरा का जो है मैक्सिमम लाभ इंडिया लेने की कोशिश करेगा इसके द्वारा my dear friend. ठीक है, तो ये बातें आपको समझ में आ गई। अब चुनौतियां क्या है, देखो जटिल भू राजनीति है, बहुत सारे देश इसमें शामिल हैं, सब लाइक माइंडेड नहीं है, सबके अलग अलग मुद्दे हैं, सबके अपने अलग अलग हित हैं, तो ये सबसे बड़ा मुद्दा है जटिल भू राजनीति। ठीक है, काफी कॉम्प्लेक्स जियोपॉलिटिक्स है इसकी। अभी मान लो कि अभी जैसे मान लो कुछ दिन पहले तो सारी चीजें स्थिर चल रही थी, लेकिन अभी जैसे हमास ने इजराइल पे वॉर मतलब अटैक कर दिया, तो इजराइल और फिलिस्तीन का युद्ध शुरू हो गया, तो कहीं ना कहीं इसमें इजराइल भी शामिल है, फिलिस्तीन भी शामिल है, जॉर्डन भी शामिल है। तो ये कंट्री जो आ, मत, मतलब कि इस आर्थिक गलियारे के महत्वपूर्ण हिस्से थे और ऐसी संभावना जताई जा रही थी कि धीरे धीरे इजराइल और यूरो जो अर्बन अरबीय देश हैं, मतलब अरब देश हैं, माफ कीजिएगा, जो अरब देश हैं उनके बीच संबंधों की प्रगाढ़ता बढ़ रही है, सब एक दूसरे से समझौता कर रहे हैं, अब्राहम एकॉर्ड कर रहे हैं, तो ये कहीं ना कहीं यहाँ पे शांति स्थापित हो रही है। फिर ईरान ने चाल चला और हमास के द्वारा अटैक करवा दिया, तो फिर यहाँ पे अशांति फैल गई। तो ये जटिल भू राजनीति के बदौलत ही मतलब ये सारी चीजें हुआ, कितना कॉम्प्लेक्स है, तो ये एक सबसे बड़ी चुनौती है। दूसरी भौगोलिक चुनौतियां बहुत सारे हैं। इंडिया का जो है ज्योग्राफिकल फीचर, दूसरा है अरबन पेनिनसुला का ज्योग्राफिकल फीचर, दूसरा है फिर मेडिटेरियल जो रीजन है उसका ज्योग्राफिकल फीचर दूसरा है, यूरोपियन कंटिनेंट का ज्योग्राफिकल फीचर दूसरा है। तो यहाँ पे भौगोलिक विविधताएं भी बहुत ज़्यादा देखने को मिलेंगी। और तुम हमें इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना है ना, रोड बनाना है, डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर बनाना है, इसमें बहुत सारी चीज़ें बनेंगी, तो ये सारी भौगोलिक चुनौतियाँ भी हमें निपटना पड़ेगा इससे। मल्टी मॉडल नेटवर्क है तो स्थापना की स्थापना भी चुनौतीपूर्ण होगी। सब में जो है बहुत सारे यदि परागमन के लिहाज से देखें, व्यापार के लिहाज से देखें, तो हर एक देश का अपना अलग, या इंफ्रास्ट्रक्चर के लिहाज से देखें तो हर एक देश का अपना अलग अलग प्रोटोकॉल होता है। मान लीजिए ये आर्थिक गलियारा किसी एक, मतलब ग्रीन जोन से होके गुजर रहा है, जहाँ पे वन वगैरह हैं, जहाँ पे जैव विविधता वाला केंद्र है, कोई देश कहे कि ना हम इसे नहीं जाने देंगे, ठीक है, इधर से लेके जाओ, तो जो मेन इसका एम है कि जो लागत है व्यापार में वो कम करना, वो कहीं ना कहीं उसके सामने चुनौती खड़ा करेगा। तो ये हो गया। इसके साथ साथ इतना बड़ा प्रोजेक्ट है तो वित्तीय संबंधी ऑब्वियस चुनौतियां आएंगी और प्रतिद्वंदिता भी है, किससे, बीआरआई से IMEC का, ठीक है। चाइना जो है इसमें इंटरफेयर करने की कोशिश करेगा। आप देखोगे तो ये स्वेज नहर से होके गुजर गुजरेगा, तो यहाँ पे मिस्र को इन्फ्लुएंस करने की कोशिश करेगा, मिस्र का यहाँ पे ज़्यादा जो है रोल हो, इसके लिए चाइना मिस्र को उकसाव वगैरह सकता है। तो यहाँ पे ये भी है, प्रतिद्वंदिता भी देखने को मिलेगा। अब इन सारी चीज़ों को कैसे हम मिटिगेट कर सकते हैं, that means आगे की राह के रूप में निष्कर्ष कैसे हम लिखेंगे, तो हम लिखेंगे कि मजबूत वित्तीय ढांचा की आवश्यकता है और जो भी संभावित चुनौतियां हैं उसको मिलजुल के साथ में राजनीतिक सहयोग के द्वारा, राजनयिक संवाद के द्वारा एकीकृत विजन की हम स्थापना करें और निर्धारित लक्ष्य की पूर्ति करने की कोशिश करें, तथा जो भी इससे संबंधित सुरक्षा का सवाल है उस पे आपसी सहयोग और जो भी सुरक्षा डेटा है यदि सारे देश शेयर करते हैं तो जो IMEC का अल्टीमेट गोल है उसे हम निश्चित ही प्राप्त करेंगे और संबंधित देशों को और विश्व को इससे बहुत ज़्यादा लाभ मिलने वाला है। तो ये था ओवरऑल पूरा एक्सप्लेनेशन। काफ़ी आसान होती हैं चीज़ें, यदि आप समझ के पढ़ोगे ना तो चीज़ें आपके लिए आसान हो जाएंगी my dear friend. मिलते हैं अगले वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए साइनिंग ऑफ, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।